सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी सेविका एवं सहायिकाओं बहनों का आज के इस नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो पे। तो जैसा कि आप लोग थंबनेल देख चुके होंगे, तो जी हाँ, आप लोगों को मैं बता दूं कि बिहार में भी आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन तत्काल के लिए बंद कर दिया गया है। आपको मैं यहाँ पे icds विभाग का लेटर दिखा रहा हूँ जो अभी-अभी जारी किया गया है तीन एक दो हज़ार तेईस। तो इससे रिलेटेड जो भी जानकारी है आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि बिहार में आंगनबाड़ी केंद्रों को कितने दिनों के लिए बंद किया गया है और कैसे आप लोगों को जो पोषाहार वगैरह है वो वितरण करना है, इसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक ही छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों तक शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो जैसा कि आप सभी लोग देख ही रहे हैं कि बिहार में भी ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, जिससे कि बच्चों को बचाव हेतु आंगनबाड़ी केंद्रों को तत्काल के लिए बंद कर दिया गया है। इससे पहले उत्तर प्रदेश में भी आंगनबाड़ी केंद्रों को 15 जनवरी तक बंद कर दिया गया है। तो चलिए इस लेटर में देखते हैं कि ये जो बिहार की आंगनबाड़ी केंद्र है वो कितने दिनों के लिए बंद किया गया है। और अभी आपको बताते चलें कि जो आंगनबाड़ी केंद्रों का टाइम है वो दो घंटा चलाने के आदेश मिले थे, लेकिन यहाँ पे इस लेटर के मुताबिक आज से जो है कि आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन पूरी तरीके से बंद रहेगी। यहाँ पे डेट देख पाएंगे तीन एक दो हज़ार तेईस और इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds और सेवा में सभी जिला पदाधिकारी को ये लेटर जारी किया गया है। नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद इस लेटर का जो विषय दिया गया है यहाँ पे आप लोग क्लियरली देख पाएंगे। लिखा गया है, शीतलहर से बच्चों के बचाव हेतु राज्य के आंगनबाड़ी केंद्रों को तत्काल बंद रखने के संबंध में, यानी कि आज से जो आंगनबाड़ी केंद्र हैं बिहार में वो सभी केंद्रों को तत्काल बंद रखा जाएगा। चलिए इसके नीचे देखते हैं कि और भी क्या-क्या निर्देश जारी किए गए हैं। तो वीडियो आप लोगों को पसंद आ रही हो तो वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लिखा गया है, महाशय, उपर्युक्त विषय के संबंध में कहना है कि प्रदेश में अत्यधिक ठंड का प्रकोप जारी है, जैसा कि हम सभी लोग देख रहे हैं, जिससे छोटे-छोटे बच्चे समयानुसार केंद्र पर उपस्थित होने से प्रभावित हो सकते हैं। माननीय उच्च न्यायालय के निर्णय के अनुसार वर्ष में 300 दिन आंगनबाड़ी केंद्रों पर पोषाहार वितरण करना बाध्यकारी है। यानी कि जो माननीय न्यायालय के नियम है उसके अनुसार जो 300 दिनों का आंगनबाड़ी केंद्रों पर पोषाहार जो वितरण करने का जो लक्ष्य है उसको तो आप लोगों को पूरा करना ही है, लेकिन फिलहाल जो बच्चों की उपस्थिति है वो उपस्थिति पूर्ण रूप से नहीं हो पा रही है, जिसको देखते हुए विभाग ने इस लेटर को जारी किया है और छोटे-छोटे बच्चे जो है वो शीतलहर से बच्चों को बचाव के लिए आंगनबाड़ी केंद्रों को तत्काल बंद कर दिया गया है। ठीक है, अतः समयक विचारोपरांत तत्काल प्रभाव से आंगनबाड़ी केंद्र बंद रखते हुए सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं को निर्देशित किया जाए कि गृह भ्रमण कर खाद्य सामग्री यानी कि पंजीकृत जो बच्चे हैं तीन से छः वर्ष के बच्चों को आपूर्ति कराना सुनिश्चित किया जाए। देखिए अब आप लोग समझिए, आंगनबाड़ी केंद्र तो अभी फ़िलहाल के लिए बंद रहेगा, अभी इसका कोई टाइमिंग नहीं है कि कितने दिनों के लिए बंद रहेगा। अगले आदेश तक आप लोगों को आंगनबाड़ी केंद्र को बंद रखना है। जैसे कि सभी सरकारी स्कूलों की भी छुट्टी हो गई है, उसी प्रकार से यहाँ पे भी जो आंगनबाड़ी केंद्र चलाए जाते हैं उसको भी तत्काल रूप से बंद कर दिया गया है, लेकिन जो पोषाहार वगैरह है उसको आप लोगों को गृह भ्रमण कर वितरण करना है। तो इस प्रकार से आप लोगों के लिए ये निर्देश जारी किए गए हैं। तो आज से बिहार में जितने भी आंगनबाड़ी केंद्र संचालित हो रहे थे उसको तत्काल रूप से बंद कर दिया गया है। नीचे आप लोग देख पाएंगे icds डायरेक्टर का यहाँ पे सिग्नेचर दिया हुआ है। तो इस प्रकार से थी आज की ये महत्वपूर्ण जानकारी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा और कोई कमेंट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।